नमस्कार दोस्तों, AGHOR SADHANA में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं आपको बताऊंगा मंत्र सिद्ध कैसे करें और मंत्र सिद्धि में सफलता कैसे प्राप्त करें। तो वीडियो को ध्यान से देखना। अगर वीडियो आप ध्यान से नहीं देखोगे, पूरा नहीं देखोगे, तो आप लोगों को समझ आने वाली बिल्कुल भी नहीं है कि कैसे क्या करना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो मेरे भाइयों, एक समय था जब मनुष्य अपने किसी भी कार्य को पूरा करने के लिए मंत्रों का सहारा लिया करता था। ऐसा करने से उसके कार्य पूर्ण भी होते थे, किंतु आज के मनुष्य का तो धर्म से ही विश्वास उड़ता जा रहा है। ऐसे में उन्हें मंत्रों की शक्ति का आभास कराना कल्पना मात्र ही होगी। ठीक है, मंत्र साक्षात देवों के ही अंश होते हैं। मंत्र जप द्वारा देवों को खुश करने के लिए परंपरा आदि काल से चली आ रही है। वैसे तो मंत्र अपनी शक्ति कभी नहीं खोते और इनका जप कभी व्यर्थ नहीं जाता, किंतु यदि संकल्प के साथ किसी भी मंत्र का नियमित रूप से जप किया जाए तो इनका प्रभाव कई गुना बढ़ जाता है। संकल्प के साथ व्यक्ति जिस भी कार्य को ध्यान में रखकर मंत्र जप करता है उसे सफलता अवश्य मिलती है। आज हम आपको किसी भी मंत्र को सिद्ध करने की बड़ी ही सरल और संक्षिप्त विधि के विषय में जानकारी देने वाला हूं। किसी भी मंत्र को सिद्ध करने के लिए स्वयं और अपने इष्ट देव पर अटूट विश्वास होना चाहिए। जितना आप अपने मन को एकाग्र करेंगे, मंत्र जप करेंगे, मंत्र भी अति शीघ्रता से सिद्ध होने लगेगा। ठीक है, मंत्र सिद्ध करने की विधि और मंत्र सिद्धि में समय की अवधि। किसी भी मंत्र को सिद्ध करने का समय 21 से 41 दिन का होता है। यदि आपके पास समय का बड़ा अभाव है तो आप 21 दिन का संकल्प लेकर सुबह और शाम दोनों समय मंत्र जप कर सकते हैं। अन्यथा आप मंत्र सिद्ध करने के लिए 41 दिन में ही स्वपन करने का प्रयत्न करें तो अधिक उत्तम है। 41 दिन के समय में आप दिन में सिर्फ एक ही निश्चित समय पर मंत्र जप करें। यदि महिलाएं मंत्र सिद्ध करती हैं तो वे इसे 21 दिन का संकल्प लेकर पूर्ण करने का प्रयास करें। महिलाएं ध्यान दें, इन 21 दिनों में उनको मासिक धर्म नहीं आना चाहिए। वे अपना समय मासिक के बीच का निर्धारित कर मंत्र का संकल्प ले सकती हैं। ठीक है, अब है मंत्र सिद्धि, मंत्र जप करने की विधि। तो मंत्र सिद्धि करते समय जब आप पहले दिन मंत्र जप करते हैं तो आप मंत्र को मुख से बोलकर करें। जैसे जैसे आपका मंत्र में रमन होने लगते हैं और आप मंत्र को सिर्फ होठों से बुदबुदाना शुरू करें। उच्चारण बिल्कुल धीमे स्वर में करें और चार से पांच दिन के बाद अब आप मंत्र को मन ही मन जप करना शुरू कर दें। मन ही मन मंत्र का उच्चारण सामान्य बोलकर किए गए मंत्र उच्चारण की अपेक्षा एक हजार गुना अधिक प्रभावी माना गया है। अब अगला, मंत्र सिद्ध करते समय सरल व संक्षिप्त पूजा विधि। आप जिस भी देव या देवी के मंत्र को सिद्ध करने जा रहे हैं, उस देव या देवी की फोटो को पूर्व दिशा की तरफ एक चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर स्थापित करें। आप जिस मंत्र को सिद्ध करने वाले हैं उस मंत्र को एक पेपर पर साफ-साफ लिखकर फोटो के नीचे रख दे। चौकी के दाएं तरफ एक मिट्टी के कलश में पानी भरकर रख दे। एक ऐसा नारियल जो बिना पानी का हो और हिलाने पर बजता हो, ऐसे नारियल पर लाल कपड़ा लपेटकर इसके ऊपर लाल धागा लपेट दें और इसे मिट्टी के पानी वाले कलश के ऊपर रख दें। अब जल पात्र के थोड़ा आगे एक मिट्टी के दिए में घी का दीपक जलाएं। अब आप श्री गणेश जी की स्थापना करें। एक मिट्टी की डली पर लाल धागा लपेट के उसे कुमकुम से तिलक करें। अब इसे एक कटोरी में थोड़े चावल रख के उसमें इसे रख दें। इस प्रकार से आप गणेश जी स्थापना कर सकते हैं। गणेश जी को देव की फोटो के ठीक आगे, यानी जो आपने देव की फोटो रखी है उनके जस्ट आगे, चौकी के आगे रखें। एक पात्र में जल भरकर साथ में रख ले। दो पात्र में चावल और चीनी भी साथ में रख ले। मंत्र जप के लिए रुद्राक्ष की अभिमंत्रित माला व गोमुखी भी साथ में रखें। थोड़ी घास जिसे दूब कहते हैं, इसे लेकर अच्छे से धोकर लाल धागे से नीचे से बांध दें। इसे आप जल के पात्र में रख दें। अब आप चौकी के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। सबसे पहले सभी दिशाओं और समय को पवित्र करें। दूब घास द्वारा जल के सभी दिशाओं में छींटे देते हुए बोले, हे परमपिता परमेश्वर, मैं सभी दिशाओं और समय को इस पूजा के लिए पवित्र करता हूं। अब पृथ्वी को हाथ से स्पर्श कर हाथ को माथे से लगाते हुए बोले, ओम आधार भूमे नमः, जन्म भूमे नमः, कर्म भूमे नमः। अब दीपक की तरफ हाथ जोड़ते हुए सूर्य देव का ध्यान करते हुए उन्हें नमन करें।
अब आप गणेश जी के स्तुति मंत्र द्वारा उनका स्मरण करें और बोले, हे गणेश जी, आओ और अपना स्थान ग्रहण करो। अब सभी देव व देवताओं का स्मरण करते हुए बोले, सभी देव व देवी आओ और अपना स्थान ग्रहण करें। थोड़े चावल लेकर इन्हें चौंकी फोटो के बाएं तरफ रखते हुए बोले, हे पितृदेव, आओ और अपना स्थान ग्रहण करो। अब आप जिस भी देव या देवी का मंत्र जप कर रहे हैं उनका आह्वान करें, हे इष्ट देव आओ और अपना स्थान ग्रहण करो। अब सभी देव व देवी जिनकी स्थापना हमने की है उनका दूब द्वारा चार चार बार छींटे देते हुए बोले, हे देव, मैं आपके पांव धुलवाता हूं, हाथ धुलवाता हूं, आचमन करवाता हूं और स्नान करवाता हूं। लाल धागे के तीन छोटे छोटे टुकड़े गणेश जी को समर्पित करें। यह उनके लिए वस्त्र, उपवस्त्र और यज्ञोपवीत है। इस प्रकार से वरुण देव, पितृदेव और अपने इष्ट देव को लाल धागे के तीन छोटे छोटे टुकड़े वस्त्र, उपवस्त्र और यज्ञोपवीत के रूप में समर्पित करें। अब सभी देवों को चावल, कुमकुम व मीठा समर्पित करें। अब सभी देवों को फिर से जल समर्पित करें। अब हाथ जोड़कर सभी देवों का ध्यान करें। ठीक है। अब है मंत्र सिद्ध करते समय संकल्प कैसे ले। तो चलिए अब मैं शुरू करता हूं। यह सब कार्य करने के उपरांत अब आपका मुख्य कार्य आरंभ होता है। अब आप मंत्र जप के लिए संकल्प ले सकते हैं। संकल्प आपको कैसे लेना है? दाएं हाथ की हथेली में थोड़ा जल लेकर बोले, हे परमपिता परमेश्वर, अपना नाम बोले, अपना गोत्र बोले, अपने कार्य की सिद्धि के लिए देव मंत्र जप कर रहा हूं, मेरे कार्य में मुझे सफलता प्रदान करे। ऐसा कहते हुए जल को नीचे जमीन पर छोड़ते हुए बोले, ओम श्री विष्णु, ओम श्री विष्णु, ओम श्री विष्णु। इस प्रकार से संकल्प लेने के उपरांत आप मंत्र जप शुरू कर सकते हैं। आप जितने समय भी मंत्र जप करते हैं, नियमित रूप से उसी संख्या में और उसी समय पर मंत्र जप करें। मंत्र जप पूरे होने पर फिर से हाथों में थोड़ा जल लेकर इस प्रकार से बोले, हे परमपिता परमेश्वर, मैंने ये जो मंत्र जप किए हैं, इन्हें मैं अपने कार्य की पूर्णता हेतु श्री ब्रह्मा को अर्पित करता हूं। ऐसा कहते हुए जल को नीचे जमीन पर छोड़ते हुए बोले, ओम श्री विष्णु, ओम श्री विष्णु, ओम श्री विष्णु। अब आप अपने आसन को एक कोना मोड़कर अपना स्थान छोड़ सकते हैं। इकतालीस दिन पूरे होने पर एक हवन का आयोजन करें।
इस हवन में जितने मंत्र जप आपने 41 दिन की अवधि में कुल संख्या में किए गए हैं, उनके दशांश भाग से हवन में मंत्र की आहुतियां दें। ऐसा करने से आपका मंत्र सिद्ध हो जाता है और आपको अपने कार्य में सफलता भी अवश्य मिलती है। बाद में नियमित रूप से इस मंत्र का जप दो या पांच मिनट के लिए अवश्य करते रहें। ऐसा करने से मंत्र में शक्ति बनी रहती है। तो दोस्तों, ये थी बहुत सारी चीजें जिन मेरी बहनों को शक था कि गुरुजी हमको मासिक धर्म आता है, हम मंत्रों की सिद्धि कैसे कर सकते हैं, तो ये मेरी बहनों के लिए भी था कि वो इस प्रकार से कर सकती हैं, और ये मेरे भाइयों के लिए भी था जिनको मंत्र सिद्धि करना नहीं आता, जिनको मंत्र सिद्धि के नियम नहीं पता, जो करना चाहते हैं मंत्र सिद्धि, चाहे कोई भी मंत्र हो, तो वो इस प्रकार से सिद्ध कर सकते हैं। ध्यान देने योग्य बातें ये हैं कि आपको रुद्राक्ष की माला अभिमंत्रित चाहिए होगी, इस चीज का ध्यान रखना आपको। ये सब चीजों के बिना आप मंत्रों को जप नहीं कर पाओगे। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ें होती है मंत्र जप करने के लिए, तभी टाइम लगता है मंत्र जाप करने में। कोई मंत्र जाप एक घंटे में थोड़ा ना सिद्ध हो जाते हैं, इसीलिए टाइम लगता है मंत्रों को सिद्ध करने में, और सामग्री लगती है। बिना सामग्री के तो कोई भी मंत्र सिद्ध नहीं होता यार। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, और ऐसी ऐसी वीडियो और ज़्यादा पाने के लिए Aghor Sadhana को सब्सक्राइब कीजिए। तो धन्यवाद।